नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। कॉफी विद करण 8 के लेटेस्ट एपिसोड में एक्टर वरुण धवन और सिद्धार्थ मल्होत्रा साथ नजर आ रहे हैं। इस एपिसोड में karanjohar ने रिवील किया कि वरुण और सिद्धार्थ अपनी डेब्यू film student of the year में aliabhatt की कास्टिंग के खिलाफ थे। करण ने कहा, मुझे अच्छे से याद है जब पहली बार आलिया हमारे सामने आई थी तब तुम दोनों ने मुझे मैसेज किया था कि हम इस फिल्म में कास्ट नहीं कर सकते। तुम में से किसी ने कहा था कि वो काफ़ी यंग है। एपिसोड में करण ने जब ये बोला तब सिद्धार्थ और वरुण दोनों ही बड़े अनकंफर्टेबल नजर आए। करण ने आगे कहा, जब हमने 3 महीने बाद आलिया के साथ फोटोशूट किया तो वो एकदम चुपचाप खड़ी हुई थी। वो या तो कॉन्शियस थी या फिर शर्मीली, क्योंकि तुम दोनों तो मुझे पहले से ही जानते थे, पर वो मुझे बिल्कुल नहीं जानती थी। पर उसने जब पहला शॉट दिया तभी मुझे समझ आ गया था कि उसे कास्ट करने का मेरा फैसला बिल्कुल सही है। इसके अलावा करण ने कहा, वरुण मुझे कई एक्ट्रेसेस की फोटो दिखाया करते थे जिन्हें वो आलिया की जगह कास्ट करवाना चाहते थे, पर शुक्र है कि मैंने वरुण की नहीं सुनी और अपने डिसीजन को नहीं बदला। एपिसोड में आलिया ने भी अपने डेब्यू को स्टार सिद्धार्थ और वरुण के लिए एक मैसेज भेजा। इस मैसेज में आलिया ने दोनों एक्टर्स से जुड़ी वो बातें बताई जिनके बारे में लोग कम जानते हैं। उन्होंने कहा कि वरुण जानबूझकर फनी बन सकते हैं, वहीं सिद्धार्थ बहुत अच्छा गाना गाते हैं। इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।